ग्यान देटरेसल में आपको स्वागत वे हैं और हम आपको बताएंगे कि एक चुलाई तक आपको पैन कार्ट और आधार कार्ट लिंक करना बहुत जरूरी हो गया है केंदर सेरकार ने 1 시 rien 2017 सक पैन-कार्ड को आधार नंबर से लिंक्ड नहीं कराना अनिवारे कर दिया है ऐसा नहीं करने पर आपके पैन नंबर को रिजेक्ट किया जाजा है दूसरी हो सरकार ने रिटर्न टेक्स भरने के लिए PAN कार्ड और आधार नंबर को अनिवार करते हैं इसका मतलब साफ है कि PAN को आधार से लिंक नहीं कराया तो मुझूदा वितवर्स में इंकम टेक्स रिटर्न आप नहीं भरवाई लिए सरकार के निदेश के बार उन लोगों परिशानी होगी जिनके नाम की स्पेलिंग PAN कार्ड और आधार कार्ड में अलग अलग है ऐसे स्थिती में भी PAN कार्ड और आधार को लिंक करवाने में दिक्कत का सामना करना पड़ा है Pankard, Aadhar Card और Bank Account में दी गई आपकी रिटेल अलग है तो आप अपने Pankard अत्वा Aadhar Card पे बदलाव के लिए आवेधन कर सकते हैं Pankard में सुधार के लिए आवेधन Income Tax Department की वेबसाइट पर कर सकते हैं दूसरी ओर आधार में सुधार करवाने के लिए आधार केंदर पर जा सकते हैं या ओनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं सरकारें टेक्स शुरी को रोपने के लिए यह कदम उठाया है मौजूदा समय में देश में 24.37 क्रोड सदिक पेंकरड है और 113 क्रोड से ज़्यादा लोग का आधार कट बनाया जा चुका है तो इन में से महच 2.87 क्रोड लोगों ने 2.123 क्रोड टेक्स रिटर्न जमा किया तो इन 2.87 क्रोड लोगों में 1.62 क्रोड लोगों ने टेक्स रिटर्न दाकिल तुकिया लेकिन टेक्स में एक विर्पे का बुक्ता नहीं किया है तो धन्यवाद आप हमारे चनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स देशिए धन्यवाद में